Hello students, welcome to wifi 2.0 और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दिवाली स्पेशल इन सेशंस में। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यार, हैप्पी दिवाली एवरीबॉडी, हैप्पी दिवाली। और इस दिवाली कुछ अच्छा कुछ बेहतर करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है, वो ये कि अपने घर पे रह के दिवाली सेलिब्रेट करनी है। दिवाली सेलिब्रेट करने के साथ साथ ऑनलाइन क्लासेस को इसी तरीके से फॉलो करना है ताकि आपकी पढ़ाई भी कहीं हैम्पर ना हो। क्योंकि आपको यार एक बात तो पता है कि SSC CHSL की वैकेंसी आ चुकी है, तो एक भी दिन अगर आपका कहीं मिस आउट होता है तो क्या पता शायद वो आपको मेन एग्जामिनेशन डे पे परेशान करे। तो इसीलिए कुछ नहीं करेंगे हम, बस लगातार क्लासेस इसी तरीके से आपको प्रोवाइड करते रहेंगे और आप भी फेस्टिवल एंजॉय करते करते इन क्लासेस को फॉलो करते रहेंगे। रेगुलर क्लासेस जल्दी ही शुरू हो जाएंगी, तो अभी तब तक आपके लिए ये सारे के सारे प्रीमियर्ड सेशंस, ताकि आप इनको अपने हिसाब से स्टॉप वॉच लगा के, अपने हिसाब से टाइमर लगा के कर सके, सॉल्व पढ़ सके। तो आज के सेशन में हमने जो टॉपिक रखा है आपके लिए, that is alphabetic repeated series. अब alphabetic repeated series यार कंफ्यूजन का टॉपिक है। क्यों? क्योंकि हम ये नहीं पता लगा पाते कि कौन सा अल्फाबेट कब कहाँ आएगा, कैसे आएगा। तो बस उन्हीं सारी चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए हमने आज का सेशन डिज़ाइन किया। क्लासेस की टाइमिंग एक बार आप रिवाइज कर सकते हो। रिवाइज इसीलिए क्योंकि आपको पता है कि यूट्यूब पे हमारी साढ़े चार बजे क्लास होती है डेली बेसिस पे, दैट मीन्स मंडे से लेके फ्राइडे तक, हाफ एन आवर का ये सेशन होता है। इसके अलावा अगर हम सैटरडे संडे की बात करें तो सैटरडे संडे यही क्लास हमारी चार बजे हो जाती है, और जब चार बजे हो जाती है तो ये एक घंटे करीब का सेशन हो जाता है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ इतना करना है कि Unacademy की क्लासेस को भी इसके साथ साथ हमारे साथ फॉलो करना है। जब आप Unacademy की क्लासेस को भी साइड बाय साइड फॉलो करोगे तो बस आपकी तैयारी जो है वो पूरी की पूरी कंप्लीट हो जाएगी। साढ़े सात से साढ़े आठ बजे बैंक की क्लास होती है, नौ बजे से दस बजे तक आपके ssc की क्लास होती है। तो इन दोनों के दोनों क्लासेस को यूट्यूब के साथ साथ आपको फॉलो करना है। प्लस कोर्स की बात करें, बारह बजे से एक बजे तक की टाइमिंग पे होता है। अब प्लस कोर्स अठारह नवंबर को हमारा नया लॉन्च होने वाला है, तो आप उसको अटेंड कर सकते हैं। जिस प्रोफाइल को फॉलो करोगे Unacademy पे, that is Samashti Shukla, ठीक है। और जिस कोड को यूज़ करोगे to get the ten percent discount ताकि आप प्लस कोर्स अटेंड कर सको, so that is basically S M S ten. समझ में आया? पक्का? तो ये सारी की सारी क्लासेस की टाइमिंग आपको एज इट इज फॉलो करनी है। अब इसके बाद सब्सक्रिप्शन का प्रोसेस देख लो, कोर्स में क्या क्या है वो देख लो, क्योंकि उससे बेनिफिट आप ही का है। एटीन्थ ऑफ नवंबर को जो बैच शुरू होगा वो अब तक का ssc का सबसे छोटा कॉम्पैक्ट क्रैश कोर्स कह सकते हो उसको। तो जब आप उस ssc के कॉम्पैक्ट क्रैश कोर्स को पढ़ोगे तो थर्टीन डेज थर्टीन लेक्चर्स, दो क्विजेज। तो बेनिफिट ये मिल जाएगा ना आपको कि शॉर्ट टर्म में कैसे और किस तरीके से आपके सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स कवर हो सकते हैं वो पता चल जाएगा। तो इसीलिए एटीन्थ नवंबर के बैच को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। इसके लिए सब्सक्रिप्शन करना पड़ेगा आपको और कुछ नहीं। और सब्सक्रिप्शन की अगर हम बात करें यहाँ पे तो यार सब्सक्रिप्शन का process you all know it कि सब्सक्रिप्शन के लिए उस पेज पे जाओगे, ड्यूरेशन सिलेक्ट करोगे, कोड अप्लाई करोगे, प्रोसीड टू पे करोगे, ऑनलाइन पेमेंट और आपका सब्सक्रिप्शन डन। अच्छा, उसके साथ एक बात और अच्छा बेनिफिट है कि आप अदर सब्जेक्ट्स और अदर एजुकेटर्स को भी एक्सेस कर पाओगे इस सब्सक्रिप्शन से। तो ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ हमारे साथ बाउंड हो जाओगे कि हमारा ही सिलेबस पढ़ना है या हम ही से पढ़ना है ना, आप बाकी सारे एजुकेटर्स और बाकी सारे सब्जेक्ट्स को भी एक्सेस कर पाओगे। तो यही सारी चीज़ें जो हैं थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। इसके बाद आगे अब हम क्वेश्चंस की तरफ मूव ऑन करेंगे। आज जैसा कि हमने कहा Alphabetic Repeated Series, तो अल्फ़ाबेट्स जब रिपीटेड कॉन्टेक्स्ट में आएंगे तो उनकी प्लेस वैल्यू सबसे बड़ा रोल प्ले करेंगी। Side by side common sense भी बहुत बड़ा काम करेगा। अब उसी बेसिस पे चलो देखो ये सबसे पहला question, J A F, J E F, J I F, J O F. तो अब देखो फर्स्ट और लास्ट एवरीवेयर जे एफ लगा हुआ है। तो जब फर्स्ट और लास्ट एवरीवेयर जे एफ लगा हुआ है तो आंसर तो हमारा ऑप्शन नंबर सी ही होगा, क्योंकि उसके अलावा तो कहीं पे जे एफ है नहीं। अब बीच का अगर देखो तो ये है आपके प्लेस वैल्यूज को अगर हम चेक करें तो बहुत सिंपल कॉन्टेक्स्ट है, ए का वन, ई का फाइव, आई का नाइन, ओ का फिफ्टीन। क्या हुआ ये देखो, प्लस फोर, प्लस फोर, यहाँ हो गया कितना प्लस सिक्स, तो अगला भी कितना होगा प्लस सिक्स, तो पंद्रह और छः होता है इक्कीस, मतलब यू तो आना ही था। बात समझ आई? तो जे यू एफ। अगला देखो अब ब्लैंक्स वाला, तो ब्लैंक्स के लिए आपको सबसे पहले तो ये रेक्टिफाई करना होता है कि लेटर्स कौन कौन से। तो लेटर्स हो गए ये एक्स और वाई। अब एक्स और वाई लेटर्स के हिसाब से अगर आप देखो तो option number C, if we check it out, option number C देखो Y X X then Y Y, फिर इसके बाद Y Y X X Y, मतलब पैटर्न क्या बन रहा है देखो, Y X X Y, Y X X Y, Y X X Y. Clear? अगला देखो W X C D U V E F S T G H O R I J. तो I guess इसको हम बैक साइड से लें या इस तरीके से लें तो समझ में आए। C D E F G H I J, तो अगला will be के एल। तो ऑप्शन नंबर ए में बस दिया हुआ है के एल, सिंपल।
अगला चेक करें। अब लेटर्स यहाँ पे कौन कौन से हैं? एक्स वाई जेड पी, चार लेटर्स, लेकिन एलिमेंट्स कितने हैं? One two three four five six, ज़्यादा। तो अब अगर हम इनको देखें तो हमारे पास पैटर्न क्या है? देखो जेड से पहले एक्स और जेड के बाद पी, जेड से पहले एक्स, जेड के बाद पी। क्या पैटर्न बन गया देखो, X Y X Z P X, X Y X Z P X, X Y X Z P X, X Y X Z P X. That means ये हो गया आपका X P Z X X. तो X P Z X X option number A. तो कॉमन सेंस से पकड़ के हमने देखो पैटर्न आइडेंटिफाई कर लिया, डन। अगला देखो W Y B X U D Y Q F, last letter, yes last letter will help out. दो चार छः, तो अगला विल बी आठ, बी से डी, एफ से एच, तो सिर्फ एक ऑप्शन में दिया है हमें जेड एम एच, तो यही हो गया हमारा आंसर, डन। अगला देखो एक्स डैश पी, अब क्या हुआ, X dash P dash Y dash dash P Z Y dash dash P Z Y. तो यार एक बात तो हम समझ गए, पी जेड वाई सिर्फ एक ही ऑप्शन है जिसमें सेकेंड ब्लैंक में या सेकेंड पोजीशन पे जेड दिया हुआ है, तो उस हिसाब से यहाँ जेड आ गया। यस, तो अब देखो पैटर्न क्या हो सकता है यहाँ पे, इस ऑप्शन को अगर हम रख दें X Y P Z Y, तो X Y P Z Y, X Y P Z Y, तो पैटर्न बन गया हमारा X Y P Z Y. Clear. अगला देखो S A B question mark Q C D question mark A sorry comma P D D O E F N F F. तो कॉमन सेंस कहता है लास्ट से चले, देखो एन ओ पी क्यू, तो यहाँ क्या आएगा आर, क्योंकि ये एस है। फिर इसके बाद देखो A dash C D E F, तो डैश में बी आ जाएगा। फिर देखो दो बार डी दो बार एफ, तो दो बार बी, आर बी बी। अगला देखो फिर से blank blank, dash X dash Y dash X Y X X dash Y X Y dash X Y Y X. तो लेटर्स जो यूज हो रहे हैं वो तो एक्स और वाई ही है, ठीक है। तो अब जब यहाँ पे देखो तो दो बार वाई एक्स मतलब एक्स वाई वाई एक्स, लेकिन यहाँ देखो तो एक्स वाई एक्स भी हो रहा है। तो अब अगर हम ऑप्शन पिक करें ऑप्शन नंबर डी, तो ऑप्शन नंबर डी देखो क्या है, वाई एक्स, फिर वाई, फिर वाई और फिर एक्स। तो पैटर्न देखो क्या हुआ, Y X X Y Y, फिर वाई एक्स एक्स वाई, तो एक काम करें Y X X Y, Y X X Y और वाई एक्स एक्स वाई, और बीच में बच गई ये दो Y X Y X Y X. इसको आप छह के पार्ट में भी डिवाइड कर सकते थे। देखो कैसे, Y X X Y Y X, Y X X Y Y X और Y X X Y Y X. Done. अगला देखो, B A Z D B Y F C X question mark, B A Z D B Y, तो देखो बी से डी, डी से एफ, प्लस टू, तो एफ से भी क्या होगा फिर प्लस टू, तो एच आ गया। ए बी सी तो डी आ जाएगा, फिर उल्टा देखो तो एक्स वाई जेड तो डब्ल्यू आ जाएगा। सिर्फ एक लेटर भी पिक करते तो भी आंसर आ जाता। अगला देखो, dash Y Z dash Z X dash X Y X dash Z dash Z X Z X Y. अब क्या हुआ यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए अगर हम पिक करें, X Y Z Y Z X, फिर जेड एक्स वाई, फिर X Y Z Y Z X Z X Y. तो सिंपल है, ये तीन तीन के पार्ट पे लेके चल सकते हैं इसको हम, और उस हिसाब से आंसर आ जाएगा। So option number A X Y Z Y Y, done. अगला देखो, A dash B B C dash A A B dash C C A dash B B C C. तो अब जब यहाँ पे फिल करोगे ना तो double A double B double C, double A double B double C, double A double B double C. So that means A C B A, option number B. Done. अगला देखो, dash B C dash C A dash A B A dash C dash C A. तो अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे क्या करें हम, again option number A, A B C B C A C A B, A B C B C A C A B, her letter एक बार पीछे पीछे जा रहा है, तो फिर ए बी सी फिर B C A, that means A B C B C A और सी ए बी। इसी पैटर्न को रिपीट करना है। डन।
अगला देखो, dash A B dash B dash A B A dash dash A B A B. तो अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन में A double A B A B, फिर double A B A B, double A B A B, ठीक। तो पैटर्न है हमारा double A B A B का। अगला देखो, B C A dash B dash A A B C dash A dash C A A. Question number fourteen, option number A. अब देखो ए, यहाँ सी, यहाँ ए, यहाँ बी। तो अब देखो क्या हुआ, B C double A B, B C double A B, और बीच में जो छूटा वो सी डबल ए। तो दो पैटर्न हो गए, B C double A B, C double A, done. अगला देखो, B dash A C dash C C dash C B dash A B dash A C. Letters तो हमारे ए और ए बी और सी ही है, इसके अलावा तो नहीं है कुछ। तो अब जब हम इसको फिल करेंगे तो क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लिए option number D, B double A C, फिर ए डबल सी बी, फिर सी डबल बी ए, फिर बी डबल ए सी। तो देखो B double A C, A double C B, C double B, मतलब एक बार ए दो बार, एक बार सी दो बार, एक बार बी दो बार, फिर से ए दो बार, ठीक है। अगला देखो, double A dash double A dash triple B dash triple A dash triple B dash triple B A. तो आई गेस ऑब्वियस सी बात है, दो बार, तीन बार, चार बार। तो अब देखो डबल ए बी, फिर ट्रिपल ए ट्रिपल बी, फिर चार बार ए चार बार बी, ठीक है। तो option number B, B A A B. Next देखो, dash B C dash A C dash A A B B dash A B dash C C, option number C, double B double C double A, फिर Double C double A double B, फिर double A double B double C. तो देखो B A C A B, B A C A B, done. हर लेटर दो बार। अगला देखो B dash C C A C C A dash B A dash B B C dash B C dash A. So option number A again, B B C C A, फिर सी सी ए ए बी, फिर ए ए बी बी सी, मतलब देखो double B double C A, double C double A B, double A double B C, तब फिर क्या होगा आगे, double B double C A. तो double B double C A, double C double B double A B, मतलब वही लेटर पीछे जाता जा रहा है, डबल होता जा रहा है। अगला देखो, अब जो लेटर्स यहाँ पे हैं सिर्फ दो ही हैं, दैट इज टी एस, और देखो एस के बाद टी, तो हमें मिल गया तीन का pattern, T S T T S T T S T. So T S S T, option number D. Twentieth question. अब जो लेटर्स यहाँ पे यूज हुए हैं वो क्या है, जी एफ ई आई, लेकिन ये कैसे दो बार आई, तो G F E I I, G F E I I, G F E I I, G F E I I. So I F G I E, I F G I E, option number C. Done. तो ये हो गए हमारे ट्वेंटी alphabetic repeated series के क्वेश्चंस। आई गेस ये सारी की सारी चीज़ें आपकी क्लियर हुई। क्लियर होने के साथ साथ लेटर्स को बस पहचानना है, सॉल्व करना है। डन। टाइमिंग क्लासेस की आपको पता ही है, तो अगर टाइमिंग पता है क्लासेस की तो बस इन क्लासेस को रेगुलरली फॉलो करना है। आने वाले दिनों में जब रेगुलर क्लासेस हो जाएंगी तो मंडे से लेके फ्राइडे तक साढ़े चार बजे क्लास एज इट इज़ चलेगी। इसके अलावा सैटरडे संडे चार बजे क्लास चलेगी। ठीक है, सेशन पसंद आया है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, और इस फेस्टिवल के समय में जितना ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को भी ऑनलाइन सेशन शेयर कर सकते हैं करो। Just keep practicing and be safe at home. Thank you so much.